नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास redmi a1 है या a1 plus है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप Daily data limit kaise set kar सकते हैं, data usage data limit दोनों चीज़ें बताऊंगी। तो यहाँ पे ना आपको सिक्योरिटी वाला एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे ना data usage है, तो data usage पे आपको क्लिक कर लेना है और इस टाइप से आपको सिम वन सिम टू ऐसे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे जो सेटिंग का ऑप्शन है सेटिंग पे क्लिक करेंगे और जैसे कि मैंने बताया सिम वन के लिए ये है, सिम टू के लिए ये है। तो यहाँ पे मान लो जियो का है, मेरे को ऑन करना है तो यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा, या फिर सिम टू के लिए ऐसे, तो सॉरी सिम वन सिम टू, तो सिम टू में मैं लगा के दिखाती हूँ, आप देख लेंगे अपने तरीके से। data usage मैंने ऑन कर दिया है। अब यहाँ पे डेटा प्लान आ जाता है, तो डेटा प्लान पे आप जाएंगे तो सबसे पहले आपको मंथली वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप मंथली सेट कर लेंगे यहाँ से। और यहाँ पे data usage एंड वार्निंग आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Daily data limit का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले ना हम डेटा प्लान पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे मंथली data limit कितना मिला है आपको, तीस जी बी है तो तीस जी बी डाल देंगे, ओके कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको वार्निंग मिल जाती है, तो अगर सिर्फ वार्निंग चाहिए तो शो वार्निंग पे क्लिक करेंगे, अगर वार्निंग के साथ मोबाइल डेटा टर्न ऑफ होना चाहिए तो सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ कर लेंगे, तो मैं सेकंड वाले ऑप्शन पे चूज़ कर लूँगी। data usage का वार्निंग लेवल कितना होना चाहिए ये आप कम ज़्यादा कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा डेटा बचाना है पाँच जी बी, तो यहाँ पे ना मैं पच्चीस जी बी कर दूँगी। तो मैंने नाइन्टी टू कर दिया है, सॉरी ओके कर देंगे, एटी फोर परसेंट कर दिया है ताकि मैं पच्चीस जी बी तक यूज़ कर लूँ, उसके बाद मेरे को वार्निंग मिल जाए तो मैं पाँच जी बी और एक्स्ट्रा बचा सकती हूँ। ओके करके और यहाँ पे रीसेट डेट का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे ना आप डेट सेलेक्ट कर लेंगे ताकि हर महीने data limit आपका वहीं से स्टार्ट हो जाए और आपको रोज़ रोज़ ना करना पड़े, मतलब हर मंथ। तो यहाँ पे मैंने एक तारीख करके ओके कर दिया है। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे data usage वार्निंग का ऑप्शन आ जाता है, तो वार्निंग पे क्लिक करेंगे। Daily data limit अब आपको देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे ये ऑन करने के बाद साइज़ आपका दिख जाएगा आपको कितना जीबी ये तीन परसेंट ऑफ मंथली डेटा, जो आपका मंथली पैक है उसका तीन परसेंट आपको डेली मिलेगा, ठीक है। इतना एम बी यानी कि एक जी बी के लगभग ये आपको देगा यूज़ करने के लिए, क्योंकि हमने जो सेट किया है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे कैंसिल कर देंगे इसको, ये ऑटोमेटिकली ले लेता है। और अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर कस्टम कर सकते हैं कि आपको डेली कितना चाहिए। अगर एक जी बी चाहिए तो एक जी बी क्लिक कर लेंगे, यहाँ से एम बी और जी बी के फॉर्म में चेंज करके ओके कर लेंगे। तो यहाँ पे एक हज़ार चौबीस यानी कि एक जी बी होता है, तो ये सेट हो गया है एक जी बी डेली का, देख सकते हैं। और यहाँ पे वही सेम चीज़ कि वार्निंग चाहिए कि वार्निंग के साथ मोबाइल डेटा टर्न ऑफ होना चाहिए, तो वो आप चूज़ कर लेंगे। अगर वार्निंग आपको लॉक स्क्रीन पे शो होनी चाहिए तो आप इसे ऑन कर देंगे और यहाँ पे डेटा यूसेज वार्निंग आप सेट कर लेंगे और इसके बाद बैक कर लेंगे। तो इस टाइप से ना आप Daily data limit set कर सकते हैं। तो ये प्रोसीजर कंप्लीट करना ज़रूरी है। आप सोचोगे कि यहाँ पे डायरेक्टली मैं Daily data limit पे चला जाऊँ तो ऐसा नहीं होगा, पहले आपको ऐसे लाइन से करना होगा तो ये सेट होगा। बाकी यहाँ पे एडिशनल सेटिंग आ जाता है, जैसे कि डेटा नोटिफिकेशन, जो आपने data limit लगाया है तो वो जितना यूज़ करेंगे, जितना महीने में मिला है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर ये पुराने वाला कंट्रोल सेंटर लगा रखा है तो देखने को मिलेगा, अगर नया कंट्रोल सेंटर चेंज कर लिया तो उसमें नहीं मिलेगा। और यहाँ पे नेटवर्क स्पीड आप शो कर सकते हैं, जो स्पीड आ रही होगी वो शो करेगा। और इसके बाद बैक कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस टाइप से आप data limit set कर सकते हैं अपने मोबाइल में। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।